परिचय छात्रों, हाज हम जय प्रद्दोकी की और इसके प्रक्रमों को जानेंगे क्या कोई शब्द जय प्रद्दोकी की को परिभाशित कर सकता है? हाँ सेल जिसका उप्योग उत्पादों को रूपांतरित करने और मानद जीवन हे तू उन्हें उप्योगी बनाने के लिए किया जाता है बहुत अच्छे वे प्राक्रब क्या हैं जिने हम जह प्रोद्दुकिकी में शामिल करते हैं सेर इसमें क्रित्रिम डिने का निर्माण शामिल है सही कहा डिने का क्यार्थ है सेर डि आक्सी रिबोन यूगलिक अमल सही कहा तो आव इस पार्ट में हम जह प्रोद्दुकिकी के सिध्धान्त और प्राक्रबों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे उद्देशे इस पार्ट के अंद में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे जैव प्रोद्दुकिकी के सिध्धान्तों का वड़न करना एक क्रित्रिम पुनर्योगच डिने अनू के निर्माण का वड़न करना पुनर्योगच DNA प्रद्योगी की के साधनों का वड़न करना DNA खंड के प्रतकरण एवं विलिगन की चर्चा करना क्लोनिंग संभाहक का वड़न करना पुनर्योगच DNA प्रद्योगी की के प्रकरमों का वड़न करना जयव प्रद्योगी की के सिध्धांत जैप्रोध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध और या अनुवन्शिक पदार्थ को अन्य पर पोशी जीवों में प्रवेश करा कर इसके समलक्षणी में परिवर्थन करना। आनुवन्शिक इंजिनिरिंग के सिध्धांतों का विकास संकरण उत्पादों में सुधार के लिए पाधप्रजनन और जंदू प्रजनन में उप्योग की जाने वाली पारम परिक्विदी है। इसमें प्राया वांशित जीन के साथ साथ अवांशित जीन का समावेश भी हो जाता है। संकरण की कमियों को दूर करने के लिए आनुवंशिक इंजिनिरिंग द्वारा पुनर योगज डियने विक्सित किया जा सकता है। विजातिय डियने या क्रेत्रिम डियने से जुड़ा परपोशी डियने पुनर योगज डियने कहलाता है। प्रतीकृती का मूल DNA का अनुक्रम है, जिस स्थान पर प्रतीकृतियन या एक गुनसूत्र प्लाजमिट या वाइरस पर शुरू होता है। जीवाणूं प्लाजमिट तथा छोटे वाइरसों सहित छोटे DNA के लिए एकल मूल ही परियाप्त है। बड़े DNA में अनेक मूल होते हैं, और DNA प्रतीकृतियन उन सभी मूलों पर शुरू होता है। कृतरिम पुनर योगज DNA अनुका निर्मान जब विजातिये DNA प्रतीकृति के मूल से जुड़ा होता है, तो पर पोशी जीव में DNA प्रतीकृति एवं गुनित हो सकते हैं। ये DNA कलोनिंग कहलाता है। कृतरिम पुनर योगज DNA का निर्मान प्लाजमिट अतिरिक्त गुन सूत्र DNA हैं, जो एक जिवाणों से दूसरे जिवाणों तक जीन या DNA इस्थनांतरित कर सकते हैं। वे साल मोनेला टाइफी मूरियम के प्लाजमिट से प्रती जैविक प्रतिरोधी जीन को प्रती बंधन एंजाइम्स दौरा काट कर अलग करते हैं। प्रिथक जीन, DNA, लिगेज एंजाइम दौरा प्लाजमिट से जुड़ा हुआ था। ये पुनर योगेज DNA पात्रे बनाता है जो प्रयोगशाला की दशाएं हैं। प्रती जैविक प्रतिरोधी जीन इक प्रती करिती बना सकते हैं। और बहु प्रतिया बनती हैं। ये जीन क्लोनिंग कहलाता है। जीव के अनुवंशिक रूपांतर में निम्न चरण होते हैं वांचित जीन युक्त डिने की पहचान चिनित जीन का परपूशी में स्थानांतरण इस्थानांतरित डिने को परपूशी में स्रक्षित रखना तथा उसकी संतती में इस्थानांतरित करना है पुनर योगज डि DNA तक्नी के साधन प्रतिबंधन एंजाइम प्रतिबंधन एंजाइम, नुकलिएज़ कहलाने वाले एंजाइमों के वर्ग बें आते हैं. ये एंजाइम, DNA दूई कुंडलिनी को विशिच्ट अनुकरम पर काड़ सकते हैं. ये दो प्रकार के होते हैं. एंजाइम दिने के सिरों से निकलोटाइट को अलग करते हैं. एंजाइम दिने के भीतर विशिच्ट इस्थलों पर काड़ते हैं. ये एंजाइम दिने में पैलिन्डोमिक नुकलियोटाइट अनुकरम कहलाने वाले विशिस्ट अनुक्रमों की पहचान करते हैं पहलीन्ट्रोमिक निकलियोटाइट अनुक्रम ये चार युगम का अनुक्रम है जो पढ़ने के अभिविन्यास को सभान रखने वाले दोनों लड़ियों में एक जैसा पढ़ा जाता है निम्न अनुक्रमों को 5' से 3' दिशा में या 3' से 5' के दिशा में पढ़ने पर दोनों लड़ियों में एक जैसा पढ़ा जाता है 5' GAATTC 3' 3' CTTAAG 5' प्रथम प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियज हिंड दो था झाल प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियज एंजाइम की क्रियात्वारा पुनर योगज DNA के निर्माण में चरण कुछ जीवानों में प्रतिबंधन एंजाइम प्राकृतिक रूप से पाय जाते हैं और विशाणों के वृत्थ रक्षा तंत्र के रूप में कारे करते हैं प्रतिबंधन एंजाइम एक विशिष्ट इस्थल यानि पहचान इस्थल पर काड़ता है जहां निकलियोटाइट्स का एक विशिष्ट अनुक्रम पाय जाता है प्रतिबंधन एंजाइम एको आरवन में निम्न पहचान इस्थल होते हैं GAA-TTC CTTAAG इसकार्थ है कि एको आरवन इस अनुक्रम में केवल G और A के बीच काटेगा चरण 1 एको आरवन के लिए पहचान इस्थल युक्त DNA का एक खंड नीचे दिया गया है चरण 2 एको आरवन डिने लड़ी को पहचान इस्थल पर काटता है G और A के बीच चरण 3 डिने लड़ी विखंडित हो जाती है इससे खुले निकलियोटाइट्स या चिपचिपे छोरवाले डिने खंड उत्पन होते हैं अन्य प्रतिबंधन एंजाइम उधारन के लिए हिंड दो में सीध में काटता है और बंद निकलियोटाइट वाले डिने खंड उत्पन करता है ये खंड अनासंजी स्रे कहलाते हैं चिपचिपे स्रे और अनासंजी स्रे एक अन्य डिने एंजाइम लिगेज द्वारा बंधन कहलाने वाली प्रक्रिया में आपस में जोड़े सकते हैं आपस में जोड़े जा सकते हैं डीने लिगेज, डीने की मरमद और प्रती कृतियन में शामिल होते हैं। लिगेज का कारेबंधन कहलाने वाली प्रक्रिया में डीने खंडों को पुना जोड़ना है। डीने खंड चार युक्म रेखन का उप्योग करके आपस में जोड़ जाते हैं। डीने के एक खंड के खुले नुकलियोटाइट्स दूसरे डीने खंड के लिए चार युक्म दवारा आकशित किये जाते हैं। खंड एंजाइम डीने लिकेज दवारा जुड़े होते हैं जो खंडों को उनकी शरकरा फास्वेट रीड़ पर जूड़ते हैं। यदि डीने ख खंड अलग-अलग स्रोतों से है तो पुनर योजन टिये ने उत्पन होता है। पुनर योगज डीने का उत्पादन प्रती बंधन एंजाइम एको प्रीड के क्रिया के परिडाम सरूप होता है और बंधन को निमनलिकित आरेक में दर्शाया गया है। एंजाइम दोनों डीने को समान आमाप पर काड़ता है। उसके बाद दोनों डीने खंडों को चिपचिपे सिरों पर जोड़ा जा सकता है। और इसके फलसरोप पुनर योगज डीने बनता है। डीने खंड का प्रितक करण एवं विलकन डीने खंडों को जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यानि वेद्धुत करण संचलन का उप्योग करके अलग किया जा सकता है। विभिन आकार वाले अणों को सरंद्री स्पंज जैसे मैट्रिक्स में अलग करने के लिए इलेक्ट्रोफोरेसिस में विद्ध धारा का उप्योग किया जाता है। बड़े अणों की तुल्ला में छोटे अणों जेल रंद्रों से बहुत आसानी से गती करते हैं। फिल शाप्र, जू सैंब्रुक और बिल साग्डेन ने अत्यदिक शुद्ध सबुद्रिय घास से बने एकारोज जैल का उप्योग करके डिने एलेक्ट्रोफोरेसिस टक्नीक विक्सित की है। जेल को विद्ध प्रवाहित होने वाले लवन फिलियन से भरे टैंक में डुबोया जाता है। आसान हो जाता है। डिने रीड में सिद्ध फास्वेट सबुँ रनात्मक आविशित ऑक्सिजन लेकर डिने अडुं को पूरी तरह से रन आविशित कर देते हैं। विद्ध धारा में रनात्मक आविशित डिने इलेक्ट्रोफोरिसिस कक्ष के धनात्मक ध्रव की ओर चले जाते हैं। डिने अडुं एक रोज मेट्रिक्स के रन्द्रों की रेप्टिशन, रेप्टाइल जैसे सप्र की तरह की क्रिया द्वारा जेल से होकर इस्थानांत्रित होते हैं। दिये गए समय में छोटे डिने खंड बड़े खंडों की तुल्ला में तेजी से गती करते हैं और अधिक दूर तक जाते हैं। इस तरह डिने खंड एक एक रोज जेल में आहमाप अनुसार अलग अलग किये जा सकते हैं। कलोनिग समवाहक क्लोनिग समवाहक प्रतिबंधन एंचायमों के लिए अगले महतपून साधन हैं। सामानने क्लोनिंग सम्वाहक, प्लाजमिट और जीवानु भुजी हैं। एक सम्वाहक में क्लोनिंग को आसान करने के लिए निम्न विशेशताओं की आविशक्ता होती है। प्रतीक्रितियन की उत्पत्ति यानी मूल। यह एक अनुक्रम है जहां से प्रतीक्रितियन की शुरुवात होती है। और डिने का कोई भी टुकड़ा जब इस अनुक्रम से जुड़ जाता है तो अगली कोशिकाओं में प्रतीक्रितियन कर सकता है। वरण योग के चिन्हक मूल ओरी के साथ समवाह को वरण योग के चिन्हक की भी आविशक्ता होती है जो रुपान तरजों और अरुपान तरजों की पहचान करने में सहयता करते हैं। उधानों के लिए एमपिसिलेन, क्लोरेमफेनिकॉल, टेट्रसाइक्लिनादी जैसे प्रती जहविकों के प्रती प्रतिरोध ग्रोडित करने वाले जीनों का वरण योगे चिन्हकों के रूप में उप्योग किया जाता है। रूपान तरण ये एक प्रक्रिया है जिसके दोरा एक डिने खंड को पर बोशी जीवाणों में प्रवेश कराय जाता है। क्लोनिंग संभाहक क्लोनिंग स्थल ये वे स्थल हैं जहां पर विजातिय डिने जुड़ता है। निवेशी निश्क्रियता प्रती जैविक प्रतिरोथी चीन का उप्योग करके पुनर योगजों का चयन करना एक जटिल प्रक्रिया है। इसलिए एक वेकल्पिक विधी विक्सित की गई है। इसमें रुपान तर्जों, पुनर योगजों और आपुनर योगजों की पहचान क्रियाधार की उपस्तिती में रंग उतपन करने की उनकी शमदा क्याधार परकी जाती है। इसमें एक पुनर योगज डीने को एक लेक्टो साइजिस एंजाइम के अनुक्रम में प्रवेश कराये जाता है, जिसके फल सवरूप एंजाइम निश्क्रिये हो जाते हैं और इसे निवेशी निश्क्रियता कहते हैं. इसलिए इस प्रकार के जिवानों द्वारा नीला रंग नहीं प्रदान किया जाएगा, आप पुनर योगज नीला रंग प्रदान करेंगे. पौधों वा जन्तों में जीन क्लोरिंग है तू समभाहक. जीनों को इस्थानांतरित करने के लिए कुछ जीवानों और वाइरस का उप्योग किया जाता है. उधारन के लिए अनेक दूई बीच पत्री पौधों पर पाया जाने वाला रोग जनक एग्रो बैक्टिरियम ट्यूमी फेशियन्स टी डिने कहलाने वाले डिने का खंड इस्थानांतरित करता है. और पौधों की कोशिकाओं को ट्यूमर अर्बुद में रुपांतरित कर देता है और अर्बुद कोशिकाएं रोग जनक के लिए सरूरी रसाइनों का उत्पाधन करती हैं. अब इस जीवानों के टी आई प्लाजमिट का उप्योग अपनी अभिरुची के जीन को अनेक पौधों में इस्थानांतरित करने के लिए किया जा सकता है. जनतों में पश्च विशाणूं परपोशी कोशिकाओं को संबंधित कोशिकाओं में रुपांतरित करने के लिए अपने डीने को परपोशी कोशिकां में इस्थानांतरित कर सकता है. इसलिए पश्च विशाणूं का एक समवाहक की रूप में उप्योग किया जाता है. यानि पुनर योगज DNA के साथ रुपान तरण हे तू। DNA जल रागी अड़ों होते हैं, इसलिए इसे कोशिका जिल्ली से होकर गुजारने के लिए कोशिका को केल्शियम जैसे दूई संयोजन धनायन की विशिष्ट सांद्रता के साथ संसाधित किया जाता है। ऐसी कोशिकाओं को पहले पुनर योगज DNA के साथ बर्फ पर रखा जाता है, तब पुनर योगज DNA को उन कोशिकाओं में बल पूर्वक प्रवेश कराय जाता है, इसके बाद उन्हें थोड़े समय के लिए 42 डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है, और पुना इसे वापस बर् विजाती ये DNA को प्रवेश कराने की अन्य विधिया सूक्ष्म अंतक्षिपन और बायोलिस्टिक या जीन कन है, सूक्ष्म अंतक्षिपन में DNA को पुनर योगज के प्राक्रम पुनर योगज DNA तक्नीक में अनेक चरण शामिल होते हैं जैसे आनुवन्शिक पदार्थ DNA का प्रिथक करण DNA को विशिष्ट इस्थलों पर काटना PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्थन पर पोशी कोशिका या जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन बाहरी जीन उत्पाद प्राप्त करना अनुप्रवाह संसाधन अनुवन्शिक पदार्थ DNA का प्रथक करण प्रती बंधन एंजाइम की क्रिया के लिए DNA को शुद्ध रूप में प्राप्त किया जाहिए ये लाइसोजाइम, सेलिलोईज, काइटिनेज जैसे एंजाइमों से जीवाणों कोशिकाओं को संसाधित करके किया जाता है DNA हिस्टोन, प्रोटीन और RNA के साथ गुंधे रहते हैं RNA को रिबान यूकलेज से उपचारित करके जबकी प्रोटीन को प्रोटी एस से उपचारित करके अलग किया जाता है अन्ने अनुओं को उचिद उपचार द्वारा अलग किया जाता है और अनन्त गुत्वा दुरुद्शीतित एथेनॉल मिलाने से शोधिद DNA अवक्षिपित हो जाता है DNA को विशिष्ट स्थलों पर काटना शोधिद अड़ों को इस्टतम परिस्थितियों में रखने पर प्रती बंधन एंजाइम का उप्योग किया जाता है प्रती बंधन एंजाइम की वृत्धी जांचने के लिए पाचन एक अरोज जेल इलेक्ट्रोफोरिसिस का उप्योग किया जाता है पुनर योकज डिने तैयार करने के लिए सुरोत डिने से काटा गया अभिरुची का जीन तथा खाली जगा के साथ कटे हुए समवाह को मिश्रित किया जाता है और लिकेज मिलाया जाता है पुनर योकज डिने प्रोध्योग की के प्रक्रम PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्धन पॉलिम्रेज श्रिंखला अभिक्रिया यानी PCR विशिष्ट डिने अनुक्रमों का घातां की प्रवर्धन प्रतान करती है PCR के लिए आवशक है DNA टेंपलेट कोई भी स्रोत जिसमें एक या अधिक लक्षित DNA अणु होते हैं प्रवर्धित किये जाते हैं उप्क्रमक समान जीबलसी सामगरी के साथ साथ लगभग 10-18 निकलियोटाइट्स के रसाइनिक संशलेशित अल्प निकलोटाइट का युग्म उपक्रमकों के रूप में कारे करता है जो एक दूसरे के प्रती सीधे DNA संशलेशित करते हैं एंजाइम सामान रूप से उप्योग किये जाने वाले दो एंजाइम हैं टैक पॉलिमरेज और वेंट पॉलिमरेज ये 95 डिग्री सेलसियस पर 1-2 मिनट तक बचे रह सकते हैं इस तकनीक में 3 चरण शामिल हैं एक विक्रिती करण लक्षित DNA का गलन दूई लड़िये DNA से इसकी पूरक लड़ियों को प्रथक करने के लिए उच्च तापमान यानी 15 सिकंड के लिए 95 डिग्री सेलसियस का उप्योग करके इसे विक्रित किया जाता है DNA संचलेशन के लिए प्रतेक प्रथक एक लड़िये DNA टेंफलेट के रूप में कारी करता है 2. उपक्रामक तापनुशीलन विक्रित DNA लड़ियों के लिए दो अल्प निकलियोटाइड उपक्रामों कों का तापनुशीलन अतरिक्त उपक्रामक मिलाकर और 60 सेकंड के लिए लगभग 68 डिग्री सेलसियस तापमान कम करके किया जा सकता है उपक्रामक हाइडोजन बंध बनाते हैं जो DNA अनुक्रमक के दोनों सिरों पर DNA का तापनुशीलन करता है 3. उपक्रामकों का विस्तार बहुलकी करण DNA पॉलिमरेज उपक्रामकों को बढ़ाने के लिए उपक्रामकी बहुली की करण प्रक्रिया की शिरुवात करता है जिसके परिणाम सरूप लक्षित DNA अनुक्रमकी प्रतियों का संशलेशन होता है उप्योग कीए जाने वाले दो एंजाइम टेक, पॉलिमरेज और वेंट पॉलिमरेज हैं पुनर योगज DNA प्रद्योगी की के प्राक्रम परपोशी कोशिका या जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन यदि पुनर योगज DNA को जिसमें प्रती जेविक M.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P.P. उत्पाद प्राप्र करना विजातिय डिये ने जीन अभिव्यक्ति द्वारा वांचित प्रोटीन उत्पन्ने करने के लिए प्राया गुनित हो जाता है। प्राया विलोडन प्रकार के बायो रेक्टर का उप्योग किया जाता है। गुमाओदार होते हैं। विलोडन प्रायो रेक्टर में आक्सीजन उप्लब्धता वा उसके मिश्रण का काम करते हैं। विकल्पता हवा पुलबले के रूप में प्रायो रेक्टर में भेजी जा सकती है। एक बायो रेक्टर में निम्न घटक होते हैं। पुनर योगज डियने प्रद्योकिकी के प्राक्रम अनुप्रवाह संसाधन इसमें प्रथक्करण वाश्योधन शामिल है इसे सामोहिक रूप से अनुप्रवाह संसाधन कहते हैं औशदी के मामले में ऐसे संरूपन को जो किसी ये परीक्षन से गुजारते हैं अनुप्रवाह संसाधन प्रत्यक उत्पात के लिए बिन भिन होता है क्या आप जानते हैं आनुवंशिक रोगों से नवजाद शिश्यों की बृत्यों के बारे में पहले से डॉक्टरों को ये पता किस के लिए कौन दोशी है चल जाता है अब वैग्यानिकों ने नियमित चिकिसा दिखभाल के लिए जीन मैपिंग के करीब पहुँचकर एक सब्ता के बजाए कुछी दिनों में उन शिश्यों के डियने के कुछ लेखन का एक तरीका खोज लिया है सिर्फ पचास घंटों में हम नवजाश शिश्यों के जीनों का विकोडन और व्याख्या कर सकते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में तोहराएं जयव प्रोध्दुकी की एक तकनीक है जिसमे उत्पादों को बनाने या रुपांतरित करने पौधों या जन्तों में सुधार करने के लिए या विशिस्ट उप्योग हे तो सूख्ष में जीवों का विकास करने के लिए जीवों का उप्योग किया जाता है संकरण की कम्यों को दूर करने के लिए आनुवंशिक इंजिनिरिंग द्वारा पुनर योगज DNA विक्सित किया जा सकता है जब विजातिये DNA प्रतिकृती के मूल से जुड़ा होता है तो परपोशी जीव में DNA प्रतिकृती वागुनित हो सकते हैं ये DNA क्लोनिंग कहलाता है प्रति जैविक प्रतिरोधी जीन इकोलाई में प्रतिकृती बना सकते हैं और बहु प्रतियां बनती हैं ये जीन क्लोनिंग कहलाता है प्रतिबंधन एंजाइम DNA दुई कुंडलिनी को विशिस्ट अनुकरम पर काड़ सकते हैं पुनर योगज DNA प्रतिबंधन एंजाइम को पुनर योगज DNA प्रतिबंधन एंजाइम एको आरवन और बंधन की क्रियाद्वारा उत्पन्न किये जा सकते हैं DNA खंडों को जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यानि वेदुध कर्ण संचलन का उप्योग करके अलग किया जा सकता है एक DNA अणु जो विजातिय DNA को एक परपोशी की कोशिका में ले जाता है जीवाणों कोशिका के भीतर प्रतिक्रिती बनाता है और स्वयम की अनेक प्रतियां उत्पन्न करता है और विजातिय DNA क्लोनिंग सवहग कहलाता है पुनर योगज DNA तकनीक में अनेक चरण शामिल होते हैं अनुवन्शिक पदार्थ का प्रथक करण अनुवन्शिक पदार्थ यानि DNA का प्रथक करण DNA को विशिष्ट इस्थलों पर काटना PCR का उप्योग करके अभिरुची के जीन का प्रवर्थन परपोशिक कोश का जीव में पुनर योगज DNA का निवेशन बाहरी जीन उत्पाद प्राप्त करना अनुप्रवा संसाधन